असलालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद है आप सब खेरियत से हुए आज हम बनाने जा रहे हैं मौर्ग हांडी कबाब बहुत ही आसान है और बहुत ही टिस्टी है चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ मैंने लिनी है चिकिन जो 900 ग्राम है तीन चमच दही लिया है मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट क्रॉष ब्लैक पिपर और गरम मसाल एक चमच दही को मैंने डाल दिया साथ में लैसुन अद्रफ क्रॉष ब्लैक पिपर गरम मसाला पॉडर और नमक नमक आव अपनी टेस्ट के हिसाब से डाले और सब को ची तरह के से मिक्स कर लें अब लेंगे दो चॉप कर लिया मैंने अनियन को और इसे फ्राइए करेंगे अनियन को फ्राइए कर रहे हैं जब तक यह बोल्डन कलर ना आ जाए इसको तब तक इसे फ्राइए करना है अब इसमे चिकिन डाल देगे मेरे लिट वाव और अच्छा इसको फ्राइए कर लेंगे नगे हाई फ्लेम पे इसे फ्राइ करेंगे अच्छे से मिक्स करने हैं यह दिखें पाँच मिनिट हाई फ्लेम पे इसको फ्राइ कर लेंगे इसका कलर चेंज हो रहा है बहुत ही मज़े काबाब तेयार होता है इसमें हाफ कप मैंने पानी डाल दिया है अच्छे से मिला ले अब इसे ढख के बनाएंगे अब लोग इसे ढख देते हैं फिफ्टिन मिनट से पकाएंगे पाच मिनट हाई फ्लेम पे और दस मिनट लो फ्लेम पे यह देखें चिकें जो है वो तेल छोड़ दिया है और दीमी दीमी आज पे बन के तयार हो गया है चिकें सारा अंदर से इच्छी से मसाला मिक्स हो गया है इसे सर्फ कर देते है इसे नान रोटी जो चीज़ आपको पसंद हो उसके साथ इसी खाएं बहुत ही यमी और टेस्टो ले अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए इसे लाइक कीजिए अल्ला